प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे Channel LearnCoding को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप C++ के प्रोग्राम को Visual Studio Code में रन कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपना Visual Studio Code open करना होगा। अगर आपने इसे इंस्टॉल नहीं किया है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप Visual Studio Code को इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। ओपन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको सबसे पहले जाना है यहाँ पे एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे आपको दो चीज़ें इंस्टॉल करनी है। सबसे पहले आपको सर्च बार में सर्च करना है सी सी प्लस प्लस, ठीक है। तो यहाँ पे जो पहला नंबर पे फाइल आएगा, इस फाइल को आपको क्या करना है, इंस्टॉल कर लेना है। इसे हम इंस्टॉल इसलिए कर रहे हैं ताकि हमें सजेशन मिले, हम कुछ भी कोड लिखें तो हमें सजेस्ट करें, ठीक है। उसके बाद हमें कोड को रन करने के लिए एक और एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा, कोड रनर, ठीक है। कोड रनर क्या करता है, कोड को रन करने में हमारी हेल्प करता है। बिना इसके हम सी सी प्लस प्लस के कोड को Visual Studio Code के अंदर रन नहीं कर सकेंगे। तो यहाँ पे देखो ये इस तरह से आ चुका है, तो इसे भी क्या करते हैं, हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो अभी ये दोनों कुछ ही टाइम में देखो ये इंस्टॉल भी हो गया, ठीक है। इंस्टॉल होने के बाद अभी इसे क्लोज़ कर देंगे हम, ठीक है। अभी हम यहाँ पे आएंगे ऊपर में फाइल वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे add folder to work space को क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें एक फोल्डर यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा जहाँ पे हम प्रोग्राम को बनाएंगे। तो हम डेस्कटॉप लोकेशन पे क्या करते हैं, यहाँ पे एक फोल्डर बना लेते हैं C plus plus programs नाम से, ठीक है। और इस फोल्डर को क्या करते हैं, हम सेलेक्ट करके ऐड कर देते हैं और यस करेंगे यहाँ पे। तो इसका मतलब हम इसी फोल्डर के अंदर अपने सारे प्रोग्राम को बनाएंगे। तो यहाँ पे अभी एक्सप्लोरर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये देखो फोल्डर आ चुका है। तो इस फोल्डर को सेलेक्ट करके यहाँ पे ऊपर में एक आइकन है फाइल को क्रिएट करने का, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम एक फ़ाइल बनाते हैं सी प्लस प्लस फाइल, उसका नाम हम देते हैं first dot C P P extension होगा सी प्लस प्लस प्रोग्राम का, ठीक है, एंटर। तो यहाँ पे देखो हमारा ये कोडिंग का विंडो आ चुका है। कोड लिखते हैं सिंपल सा सी प्लस प्लस का। तो यहाँ पे लिखेंगे हैज़ इंक्लूड, उसके बाद क्या होगा आईओ स्ट्रीम, ठीक है। फिर हमें क्या लिखना होगा, हमें लिखना होगा using name space S T D, उसके बाद इंट मेन फंक्शन का नेम होगा हमारे, तो यहाँ पे लिखेंगे इंट मेन। एक सिंपल सा मैसेज हमें डिस्प्ले अगर करना हो तो सी आउट में क्या करेंगे, डबल कोट्स में लिख देंगे हम LearnCoding, ठीक है। हमारा कोड रेडी है। उसके बाद रिटर्न ज़ीरो।
अभी अगर इस कोड को हम क्या करते हैं, इसे अगर हम कंपाइल और रन करते हैं तो ये रन नहीं करेगा, एरर देगा। क्यों? क्योंकि हमने Visual Studio Code के साथ MinGW G C C compiler को पाथ सेट नहीं किया है, यहाँ पे कॉन्फ़िगर नहीं किया है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, MinGW G C C compiler अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना पड़ेगा और उसका सिस्टम वेरिएबल में जाके पाथ सेट करना होगा। तो चलिए हम करके आपको दिखाते हैं उस काम को। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, MinGW G C C compiler, ठीक है, डाउनलोड। बस इतना सर्च करने के बाद हमें एंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे जो सेकंड नंबर पे लिंक आ रहा है, इसी लिंक का यूज़ करके हम डाउनलोड करने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं ये लिंक भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। इस पे हम जब क्लिक करेंगे तो सोर्स फोर्ज डॉट नेम की वेबसाइट है वो ओपन होगी, ठीक है। और यहाँ पे हम MinGW G C C compiler download करेंगे। इसी कंपाइलर की मदद से सी सी प्लस प्लस का हमारा प्रोग्राम डाउनलोड ये रन हम कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करते हैं, ग्रीन वाले बटन पे, तो ये डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे हमें कुछ सेकंड का टाइम देगा कि इतना सेकंड में आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट होगा। देखो यहाँ पे your download will start shortly, तो यहाँ पे थोड़ा ही टाइम में ये स्टार्ट हो जाएगा। तो देखो five four three two one counter चालू हो गया। अभी यहाँ नीचे साइड में देखना डाउनलोडिंग स्टार्ट होगा। तो आप यहाँ पे नीचे देखिए हमारा डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। कंट्रोल जे प्रेस करते हैं तो टोटल इसका साइज फिफ्टीन एम बी है। तो इसे क्या करते हैं, कैंसिल करते हैं, क्योंकि हमने इसे भी डाउनलोड करके रखा है ताकि हमारा टाइम बचे। This PC में जाएंगे, डाउनलोड्स वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे देखो डाउनलोड वाले सेक्शन में मिल जाएगा। आपको भी यही सेम मिलेगा। डबल क्लिक करिए इसको, इंस्टॉल, उसके बाद कंटिन्यू। तो यहाँ पे देखो अभी ये हमारा MinGW G C C version जो कंपाइलर है वो इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। तो ये आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है कि ये कितना टाइम लेगा, ठीक है। तो देते हैं इसको थोड़ा सा टाइम। बहुत सारी फाइल्स यहाँ पे डाउनलोड होंगी। जब ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा तो यहाँ पे कंटिन्यू का बटन इनेबल हो जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो अभी देखो ये MinGW installation manager का विंडो आ चुका है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले MinGW thirty two base को सेलेक्ट करना है, मार्क फॉर इंस्टॉलेशन। उसके बाद MinGW thirty two G C C G plus plus को भी हमें क्या करना है, मार्क फॉर इंस्टॉलेशन करना है, क्योंकि हमें सी सी प्लस प्लस दोनों के प्रोग्राम बनाने हैं। और उसके बाद इंस्टॉलेशन में जाना है और यहाँ पे अप्लाई चेंजेस कर देना है। अप्लाई पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे भी दस पंद्रह मिनट का ये टाइम लेगा। आपके इंटरनेट की स्पीड के ऊपर ये डिपेंड करेगा कि कितना टाइम यहाँ पे लगेगा, ठीक है। तो हम इसे थोड़ा सा टाइम देते हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, Visual Studio Code में वापस चलेंगे, अपने प्रोग्राम को रन करेंगे। जैसे ही सारी फाइल्स डाउनलोड हो जाएंगी, यहाँ पे क्लोज़ का ऑप्शन आ जाएगा, हम क्लोज़ कर देंगे और इसे बंद कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो MinGW installation का जो आइकन है वो दिखने लगेगा आपके स्क्रीन पे। तो अभी हमें क्या करना है, पाथ सेट करना होगा थोड़ा सा। तो यहाँ पे सर्च बार में सर्च करेंगे इन्वायरमेंटल वेरिएबल, ठीक है, edit the system environmental variable, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये विंडो हमारे सामने ओपन होगा। तो इन्वायरमेंट वेरिएबल पे क्लिक करना है हमें, जाना है हमें पाथ पे, उसके बाद एडिट और यहाँ पे न्यू को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे अभी क्या करना है, दिस पीसी में जाना है जहाँ पे हमने MinGw को इंस्टॉल किया है, जहाँ पे ये इंस्टॉल हुआ। सी ड्राइव में MinGw folder है, बिन में जाना है, बिन तक का लिंक हमें क्या करना है, यहाँ से कॉपी करना है और अपने वहाँ वाले यहाँ पे आके पेस्ट करना है, ठीक है। हम पाथ सेट कर रहे हैं, ओके ओके, उसके बाद ओके हो गया। अब अगर हम वापस से अपने Visual Studio Code में चलें और यहाँ पे प्रोग्राम को रन करें इस वाले आइकन पे क्लिक करके, तो यहाँ पे देखो हमारा प्रोग्राम आउटपुट विंडो में रन हो रहा है, LearnCoding मैसेज प्रिंट हो चुका है, इसका मतलब ये सक्सेसफुली रन हुआ है। लेकिन ये आउटपुट का जो कंसोल है जहाँ पे ये आउटपुट आपको दिख रहा है, ये केवल रीड ओनली है। यहाँ से आप केवल कोई मैसेज देंगे तो वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा, आप यूज़र से इनपुट नहीं ले सकते। तो फिर क्या करना होगा आपको, सबसे पहले हम आपको दिखा देते हैं कि यूज़र से इनपुट लेंगे तो क्या होगा। एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बनाते हैं, मैसेज देते हैं। देखो यहाँ पे सजेशन हमें मिल रहा है, एंटर नंबर, ठीक है, ये मैसेज हमने दे दिया। अभी क्या करेंगे, सी इन से नंबर को इनपुट करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, अपने नंबर को यहाँ पे डिस्प्ले कर देंगे, ए को प्रिंट करेंगे, बीच में स्पेस दे देते हैं एंडस, ठीक है। इसका मतलब अभी हम जो नंबर इनपुट करेंगे वो भी प्रिंट होना चाहिए और ये मैसेज भी प्रिंट होना चाहिए। प्रोग्राम को करते हैं रन और अभी देखते हैं क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आउटपुट सेक्शन में हमारा ये प्रोग्राम रन नहीं होगा। हम यहाँ पे नंबर इनपुट अगर करेंगे तो वो इनपुट होगा ही नहीं, क्योंकि ये रीड ओनली है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी इसका सॉल्यूशन क्या है, सिंपल सा सॉल्यूशन है इसका। आपको फाइल वाले सेक्शन में जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पे प्रेफरेंसेस, सेटिंग्स और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, जैसे आपको इतना दिखेगा, ठीक है। तो आपको एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पे आना है और नीचे स्क्रॉल करके रन कोड कॉन्फ़िगर पे आना है और इसमें भी स्क्रॉल करते हुए नीचे आइए, रन इन टर्मिनल का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको टिक करना है। टिक करने के बाद बैक जाना है वापस से, फिर से क्या करना है, राइट क्लिक करके रन कोड करना है। तो अभी हमारा जो प्रोग्राम होगा वो प्रोग्राम हमारा टर्मिनल में रन होगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा कोड अभी क्या हो रहा, रन हो रहा, थोड़ा सा टाइम ले सकता है, लेकिन देखिए यहाँ पे अभी इस वाले सेक्शन में रन हो रहा, ठीक है, क्योंकि हमने रन इन टर्मिनल वाले ऑप्शन को क्या किया था, टिक किया था। अभी टर्मिनल में हम क्या कर सकते हैं, यूज़र इनपुट ले सकते हैं। तो ये टाइम ले रहा है, तो क्या करता है, अगर आपका भी टाइम ले तो कट करो, फिर से रन करो।
तो देखो अभी ये रन हुआ एंटर नंबर। तो हम क्या करते हैं, कोई भी नंबर इनपुट कर देते हैं वन थाउजेंड। तो यहाँ पे देखो हमारा नंबर भी प्रिंट हुआ है, उसके बाद LearnCoding मैसेज भी प्रिंट हुआ है। इसका मतलब हम यूज़र से इनपुट ले पा रहे हैं। तो इस तरह से आप सी प्लस प्लस का कोई भी प्रोग्राम Visual Studio Code के अंदर रन कर सकते हैं। सी लैंग्वेज का प्रोग्राम भी अभी आप बना सकते हैं, ठीक है। अगर सी प्लस प्लस का बन रहा है मतलब सी लैंग्वेज का आप बना सकते हैं।